हलो एव्रिवन कैसे हैं आप से साथ तारीक से नवरात्र शुरू हो रहे हैं जो कि बहुत आस्पीशिस है जैसे कि काफी सारे लोग रुके वे थे कि हमें ये चीज खरी दिया या कोई पूजन करना है या कोई एंगेजमेंट करना है या कुछ भी लेना हो तो शराद में नही करते हैं बट अब आगे हैं बहुत ही ऑस्पीशिस डेस जहां पर हम कोई सगाई वगेरा इंगेजमेंट वगेरा करनी होती है या कोई भी रुके वे काम है अगर वो आप लोग करना जाते हैं या कुछ नया खरीदना चाते हैं या शादी की शॉपिंग करना जाते हैं तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाले हो नवरात्रो से रिलेटेड उपाए बट साथ ही आज मैं आपके साथ शेयर करूंगे एक ऐसा उपाए जिससे आपकी बहुत ही पुरानी कोई भी मनो कामना ऐसी है जो पूरी करना चाहते हैं तो वह फटाक से पूरी हो जाएगी और जल पूरी हो जाएगी मा के आशिरवात से जरूर पूरी होगी बहुत ही सिंपल चीज में आज आपके साथ शेयर करने वाले हो बहुत ही नया चीज है और जरूर ट्राइ कीज़ेगा क्योंकि मुझे पक्का बता है आप लोगों को रिजल्ट जरूर की जरूर मिलेगे साहत बहुत सारे और भी आज आपके साथ उपाई शेयर करने वाली हो तो वीडियो में इन तक बने रहेगा बट उससे पहले ये जानल लीजे मैं कौन में शानली गुपता वास्तों करने नमस्ते आप सब को मेरा आशा करती हो आप लोगों में सब सही होंगे मजीब होंगे मस्त करते हैं कोई जॉब होता है कोई माता की स्थापना करता है बहुत सारे लोग अलग अलग चीजे करते हैं बहुत से लोग कुछ भी नहीं करते बट व्रत जरूर रखते हैं तो आपकी मर्जी है ये जरूरी नहीं आप लोग व्रत रखे जरूरी नहीं माता की स्थापना करे अगर आप लोग करते हैं, तो बहूत अची बात हैं कहते हैं, तो भी कोई बात नहीं है, परिशान होने वाली बात नहीं है जो भी आज मैं आज आपके साथ उपाय शेयर करे हुआ आप वो उपाय Einं-करत कर सकते हैं सबसे पहले चलते हैं, पहले उपाय की तरफ अगर आपकी शादी में देरी हो रही है और आप चाहते हैं कि आपकी शादी जल्दी से जल्दी हो जाए अगर कुछ ना कुछ शादी में अपस्टेकल जा रहे हैं या फिर आपकी मैरेज लाइफ में खराबी आ रहे हैं तो आपको क्या करना है नौ दिन तक लगातार आपको पान का जो पान बनाते हैं पान का बीड़ा जिसे बोलते हैं वो बनाके माता रानी को चड़ाना है लगातार नौ दिन तक करना है आपको यह उपाए नौ दिन उपाई जब आप पान का बीड़ा चड़ाएंगे या वो पान चड़ाएंगे तब आप मा को जरूर प्रातना कर और ये उनको चड़ाएंगे तो देखेंगे जल्दी जल्दी आपके नौ दिन के अंदर ही अंदर आपको महसूस होने लग जाएगा कि आपकी लाइफ में मैरेड लाइफ ठीक हो ना सार्ट हो जाएगे और आप कोई रस्ते बन जाएंगे अगर आप मैरेच करना चाहते हैं अब चलते हैं दूसरे उपाई की तरफ काफी लोग नौ दिन अखंड दिया चलाते हैं बट अगर आप लोग नहीं चला पाते और आपके जॉब से रिलेटिड प्रॉब्लम हैं इशूस आ रहे हैं जॉब में या फिर ग्रोथ नहीं मिल रही करियर में या फिर बिजनस बह जरूर चलाएं उसमें दो लॉंग जरूर डाल दीजे फिर देखें जल्दी से जल्दी रास्ते खुल जाएंगे जॉब भी मिल जाएगी आपको और करियर में ग्रोथ भी होगी बिजनस भी अच्छा चलनने लगेगा चलते हैं तीसरे उपाई की तरफ अगर कोई काम में अब सिकल्स आ रही है तो पांच तरीके के सुखे मेवे लीजे लाल चुनरी लीजे और पहले दिन नवरातर के पहले दिन यानिकी साथ तारिक को मातारानी को चड़ाएं और प्रात्ना कीजे आपकी जो भी काम है जो भी रुकेवे काम है वो जल्दी से जल्दी पूरे हो जाएं अब चलते हैं चौते उपाई की तरफ अगर आपको लगता है आपके पास पैसे की कमी है या मानी फ्लो नहीं है डेट्स हैं बहुत जादा बहुत परिशान है करजों से परिशान है तो पांच के पत्ते पर सुपारी रखकर आप मातारानी को नौ दिन तक लगा ता पूटा सा ही क्यों ना तो फिर आप देखेंगे आपकी लाइफ में पैसे की जो भी रास्ते बंद हुए में वो खुल जाएंगे पैसे आने स्टार्ट हो जाएंगे अब चलते हैं विश फुल्फिल्मेंट टुपाई की तरफ जो की बहुत ही सिंपल है आपने सुना है या बहुत सारी लोगों ने देखा भी होगा या बहुत सारी लोग करते भी होंगे आप लोग खेती करते हैं जो की दिशायरे पर इस्तमाल किया जाती है तो अब आप जब खेती करेंगे जब आप जोब होएंगे अगर सपोज आप लोग जोब नहीं बोते अगर आप जोब न अब जब आप जो बोएंगे एक मिट्टी के बरतन में जो बोएंगे अगर नहीं भी बोते तो इन 9 दिनों में ज़रूर करिए क्योंकि कहीं न कहीं हमारी money related जो problems है उनको भी खतम करता है तब आपने एक मिट्टी का बरतन लेना है उसमें मिट्टी डालनी है काफे सारी मिट्टी डप जब आप डालेंगे तब आप उसके अंदर वो चिट रख देंगे और उसके बाद आप उपर जॉर डालेंगे उसके बाद पानी डालेंगे और 9 दिन तक लगतार उसको आप सीचेंगे पानी डाल कर उससे आप देखें कि आपकी जो भी विश है वो जल्दी से जल्दी ग्रो हो जाएगी अब जब 9 दिन में जब आप इसके वो निकालेंगे आप जो खेती निकालके यूज करोगे जो मिट्टी है वो किसी भी गार्डन में आप डालेंगे तो साथ साथ वो विश भी आप वही पर डाल देंगे दबा देंगे उससे क्या होगा वो बहुत जल्दी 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 आपकी जो विश है वो जल्दी पूरी हो जाएगी ये उपाई बहुत ही magical उपाई है करके देखिए आपको पका result मिलेगा करके देखिए आपको उससे फिक plain paper पर अपनी विश लिखनी है और मिटी के अंदर दबा देना है जो लोग मिटी का बरतन नहीं रखना चाहते हैं मंदिर में वो बरतन नहीं रखना चाहते हैं आपनी घर के garden में भी आप कर सकते हैं हलके से garden को आपको खोधना है वहाँ पर मिटी खोधनी है थोड़ा सा वो चिट डालनी है बंद कर देना उसके उपर आपने जौन डाल देना है और देली उसको पानी डालना है नौ दिन तक लगातार कीजिए जो भी विश आप डालेंगे वो जल्दी ही पूरी हो जाएगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ता ता बाई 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 थांक यू फ्रेंज हैपी नवरात्रे